हलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल शिवलीला क्रियेशन में 15 जून अंतराष्ट्रिय योगा दिवस जिसे अंतराष्ट्रिय योगा दिवस मनाने का प्रस्ताव हमारे प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जीन दिया तर इस दिन को हम अंतराश्च्रिय योगा दिवस के रूप में मनाते हैं यह एक अनुठी कला है आनंद लेने का योगा तो सभी अपने अपने घर में करते ही हैं लेकिन इस दिन अगर सब लोग मिलकर करते है कई लोग अपने ससाइटी में ग्रूप बना के करते हैं कई लोग पार्क में अपना ग्रूप बना के करते हैं, कई संस्ताने इस तरह के आयोजिन करते हैं तो योग से हमारा मन, शरीर और आत्मा की एकता को सक्षम बनाने का प्रयास रहता है योग के विभिन रूपों से हमारे शरीर और मानसिक स्वास्थ को अलग-अलग तरीके से लाब मिलता है योग का अभ्यास एक बहतर इंसान बनने के सांसां एक तेज दिमाग, स्वस्थ दिल और एक सकून भरे शरीर को पाने की तरफ हमारी पहल है योग अपने अध्भुत स्वास्थ लाबों के लिए जाना जाता है यहां हमारे जीवन में एक प्राचीन भारतिय कला को अनमोल करने की महत्व पर बल देने का एक महान प्रयास है इसी उपलक्ष में मैं श्रीमती अश्ना गुपताजी की कवीता योग रखे निरोग प्रस्तुत करने जा रही हूँ योगा रखे निरोग स्वस्त संतुलेत होगा सुन्दर जीवन का विकास सद्यों से आजमाई शत प्रतिशत सोला आने सची बार विश्प पटल पर योगा ने सर्वत्र बढ़ाया महान भारत का मान सम्मान मन प्रुफल लेत तन होपल के जीवन की रा होगी तब ही आसान आशा करती हूँ आपको यह कवीता बहुत ही अच्छी लेगी होगी इसी की सान धन्यवाद